नमस्कार दोस्तों, star iq में आप सभी का स्वागत करता हूं। मेरा नाम है सुनील। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। 29 जून के Current Affairs इस पार्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों को एक बहुत ही अच्छी बात बताता हूं, क्या कि 1 जुलाई को शाम को 7 बजे मैं आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूं पूरे 6 महीने के Current Affairs. तो आप शाम को 7 बजे लाइव आ जाइएगा। Star iq पे हम लोग, अ, Current Affairs का रात्रि जागरण करेंगे। बस आप अपने पूरे दिन में इंटरनेट बचा के रख लीजिएगा उस दिन, कहीं ऐसा ना हो कि आप इंटरनेट पहले ही खा पी लो, ठीक है। तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान रखिएगा, शाम को सही 7 बजे लाइव पढ़ाऊंगा। लाइव इन द सेंस कि मेरा फेस भी दिखेगा, जैसे इसमें तो यहाँ तो फेस नहीं दिखता है, लेकिन वहाँ मेरा आपको फेस भी दिखेगा, क्वेश्चंस भी दिखेंगे और फुली डिटेल से हम लोग करने वाले हैं। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों के लिए बहुत बहुत मदद करेगा वो वीडियो। बहुत ही मेहनत, अ, से वो हम क्वेश्चन प्रिपेयर कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ प्लीज़ कर लीजिएगा। और उस दिन आप अपने सगे संबंधी मित्रों को, सखियों को, सहेलियों को, अपनी अपनी सखी सहेलियों को, दूसरों को नहीं, ठीक है ना, तो सभी को बुला लीजिएगा, बाकी दूसरों को भी बुला लीजिएगा, उस दिन इकट्ठे कर लीजिएगा, तांडव करेंगे आप रात्रि जागरण में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दुनिया भर में कोरोना वायरस के लेटेस्ट अपडेट क्या है। एक करोड़ एक लाख बानवे हजार सात सौ सत्ताईस लोग कोरोना संक्रमित हो चुके हैं दुनिया भर के अंदर, और सबसे ज़्यादा अमेरिका के अंदर है, और दूसरा ब्राज़ील है, तीसरा रशिया है, चौथा भारत है। थोड़े ही समय की बात है, चौथे नंबर पे भारत है, लेकिन चौथे नंबर पे मुझे लगेगा रशिया आएगा, तीसरे पे भारत जाएगा, क्योंकि आप इन दोनों के अंदर जो है अंतर देखिएगा काफ़ी कम है। लेकिन ये अंतर जो है अब क्यों तीसरे पे आ जाएगा, क्योंकि आप यहाँ नज़र डालिएगा, एक दिन में रशिया में लगभग छः सात हज़ार ही केस आ रहे हैं, लेकिन भारत के अंदर तो जो है 19,620, हर दिन आंकड़े बढ़ रहे हैं, कभी 17, 18, 19, 20 ऐसे रोज़ बढ़ रहे हैं केसेस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। उससे पहले हमारा जो पहला क्वेश्चन रहेगा वो है कि निम्न में से नासा का नाम किसके नाम पे रखा जाएगा। ये क्वेश्चन हमें कहता है कि नासा के हेडक्वार्टर का नाम एक्चुअल में, तो नासा के हेडक्वार्टर का नाम जो है वो मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पे रखा जाएगा। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रही है, यही है मैरी डब्ल्यू जैक्सन। अच्छा, ये हैं कौन फिर? तो ये हैं अमेरिका की प्रसिद्ध एक मैथमेटिशियन और के साथ में एक एरोस्पेस इंजीनियर थी ये, और 1992 में इन्होंने मैथमेटिक्स और फिजिक्स के अंदर हैम्पटन यूनिवर्सिटी से डिग्री जो है वो प्राप्त की थी। नासा का फुल फॉर्म आप कमेंट में मुझे बताइएगा। और नासा की स्थापना 29 जुलाई 1958 को हुई थी, हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो हाल ही में वीर चक्र से सम्मानित लीडर परवेज जामसजी का जो है वो निधन हो गया है। कौन सी कितनी उम्र के अंदर जो है इनका निधन हुआ है? तो ये 77 वर्ष की उम्र में जो है ये निधन हो गया इनका। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे। अच्छा, इनको हम पढ़ क्यों रहे हैं? क्योंकि इन्होंने में भारत और पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था उसमें अपना काफ़ी अच्छा जो है वो पराक्रम दिखाया था और उसी के बलबूते इनको वीर चक्र से सम्मानित किया गया था। इन्होंने 1965 से लेकर उन्नीस तक डिफेंस के अंदर काम किया था। तो आपको इतनी बातें जो है याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नेविगेशन द न्यू नॉर्मल अभियान किसने शुरू किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेविगेशन द न्यू नॉर्मल अभियान शुरू किया है अभी हाल ही में नीति आयोग ने। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। अब ये अभियान है क्या, नेविगेशन द न्यू नॉर्मल? इसका मतलब ये है कि जितने भी लोग हैं उनको कोविड नाइन्टीन जो है, ये कोरोना वायरस है, इससे सुरक्षित रखने के लिए अपनी आम दिनचर्या के अंदर जो है कुछ चीज़ों को अपनाने के लिए या कुछ फैक्ट्स को अपनाने के लिए एक लोगों से गुहार की जा रही है। उनमें से सबसे पहला जो है वो है मास्क पहनना। देखिएगा ये बहुत अच्छा एक कहिएगा दिनचर्या में शामिल करना अच्छी बात है। आप जापान के बारे में थोड़ा देखिएगा, दुनिया भर में आप सभी को पता है कि इससे पहले एक पेंडेमिक आया था स्वाइन फ्लू, तकरीबन 2009 के अंदर। अब जैसे ही स्वाइन फ्लू आया था तो जापान ने स्वाइन फ्लू के बाद में जो है अपने आप को यूं कर लिया, अपने कल्चर में मास्क पहनना जो है अपना लिया। अब अगर आप जापान को देखोगे ना तो जापान के अंदर 10 में से छः लोग सात लोग ऐसे मिलते हैं आम मार्केट के अंदर ही इन 10-11 सालों के अंदर वो नॉर्मली मास्क पहने ही रखते हैं वो। हालांकि कुछ लोग मतलब उस पर इंडियन है या जो भी लोग हैं वो मजाक उड़ाते हैं कि ये क्या मतलब मुंह पे पट्टी बांध के घूम रहे हैं, लेकिन आज वो चीज़ बड़ी सही लग रही है कि अगर मास्क पहनते हैं वो तो आज आप देखिएगा जापान के अंदर दुनिया को अगर कंपेयर किया जाए बाकी देशों के मुकाबले या इंडिया से ही कंपेयर कर लो, एक्टिव केसेस बहुत कम है और अपने आप को काफ़ी अच्छे तरीके से संभाल पा रहे हैं वो। दूसरी बात जो है वो है सामाजिक दूरी, सोशल डिस्टेंसिंग। ये भी हम जापान से सीख सकते हैं। जापान के अंदर कोई मिलता है तो ऐसे नहीं मिलते हैं कि किसी से गले लग जाएं, किसी से हाथ मिला लें। वहाँ पे एक बो टाइप का एक नेचर है, जैसे झुक के प्रणाम करते हैं, ऐसे हाफ बैंड से होते हैं, बो नेचर है वहाँ का। मतलब सोशल डिस्टेंसिंग वो वैसे ही मेंटेन रखते हैं। इंडिया के अंदर खैर वो ना अपना के, पर यहाँ पे हाथ जोड़ने वाला अच्छा तरीका है। कोई भी आपको मिले, छोटा मिले बड़ा मिले, आप हाथ जोड़ के उसको कहिएगा नमस्कार जी, प्रणाम जी, राधे राधे जी, ठीक है जी। और तीसरा है हाथ स्वच्छ रखना। हाँ, इस मामले में लड़कियाँ अच्छी हो सकती है, क्योंकि हम जब कॉलेज में पढ़ा करते थे तभी से मुझे याद है कि गर्ल्स सैनिटाइज़र रखा करती थी। जब मैंने पहली बार सैनिटाइज़र मतलब यूज़ किया था तो बड़ा अच्छा लगा था, हाय वाह, हाथ ठंडे ठंडे हो गए, हाथ साफ हो गए। लेकिन उस टाइम तो यूँ लगता था कि सैनिटाइज़र यूज़ करने के बाद में फिर हाथ धोने होते थे, खैर इतना पता नहीं होता था। लेकिन दूसरी बात यह है कि फ़िलहाल के लिए सैनिटाइज़र सबको यूज़ करना चाहिए, ठीक है, गर्ल्स है बॉयज़ है, कोई भी किसी भी एज का है, ये बहुत ज़रूरी है हाथ को साफ़ रखना, जम्स वगैरह को जो है। और बाकी अगर सैनिटाइज़र नहीं भी है तो कोई बड़ी बात नहीं है, साबुन वगैरह से भी हाथ जो है धोए जा सकते हैं।
और फोर्थ जो फैक्टर है वो सार्वजनिक स्थानों पर नहीं थूकना। ये भी एक जो है इंपॉर्टेंट लोगों के लिए कहना है और एक अच्छी बात है कि लोग अगर ना थूकें तो। देखिएगा, झारखंड भारत का पहला ऐसा राज्य बना है जिसने ये गुहार लगाई है क्या कि सो आ, ये जर्दा है, बीड़ी है, गुटखा है, इनको बैन कर दिया झारखंड राज्य ने। क्यों किया? क्योंकि ये कोरोना वायरस जो है ड्रॉपलेट से ही तो फैलता है, ताकि लोग जो है वो थूकना बंद करें और थूकना बंद करेंगे तो एक तो साफ सफाई नॉर्मली रहेगी। ठीक है, चलिए बात ये आपको समझ में आ गई। अब नीति के बारे में बात करते हैं। नीति का फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, national institution for transforming India, headquarter New Delhi में है। अध्यक्ष का नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, सीईओ अमिताभ कांत है। इसके पहले अध्यक्ष जो थे उनका पहले इसके क्या कहते हैं आपके उपाध्यक्ष जो थे उनका नाम अरविंद पनगड़िया है। वर्तमान में उपाध्यक्ष जो है वो राजीव कुमार हैं, ये याद रखिएगा। और नीति आयोग के पहले अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही हैं, क्योंकि उन्होंने ही 2015 में इसको शुरू किया है योजना आयोग की जगह पे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हाल ही में एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि हिंदी में वित्तीय कार्रवाई कार्य बल ने किस देश को ग्रे सूची में बनाए रखने की घोषणा की है? तो इन्होंने पाकिस्तान को ग्रे सूची में बनाए रखने की घोषणा की है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। अब देखिएगा, दुनिया भर के अंदर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है एक ऐसी संस्था है जो कि आ, मतलब उन लोगों को जो है रिपोर्ट करती है या उन लोगों पे निगरानी रखती है कि कौन सा देश जो है वो आतंकवाद पे कितना ज़्यादा लोगों को सज़ा देता है, किस तरीके से आतंकवादियों पे मुकदमा चलाता है, किस तरीके से अपने देश के अंदर आतंकवादियों को नहीं पनपने देता है। तो इस हिसाब से पाकिस्तान भाई साहब तो आपको पता ही है, महान ही है, ये तो ग्रे लिस्ट के अंदर शामिल है। और जो एफ ए टी एफ है इसका हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस के अंदर है। इसके अध्यक्ष का नाम सियांग गमीन लियू है और इसकी स्थापना 1989 के अंदर हुई थी। बात पाकिस्तान की हुई है तो इस भाई साहब को मैप में देखिएगा। पाकिस्तान की राजधानी क्या है? पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। पाकिस्तान की करेंसी पाकिस्तानी रुपया है। प्रधानमंत्री का नाम इमरान खान है। राष्ट्रपति आरिफ अलवी है। भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा को रेड क्लिफ का नाम से भी पुकारते हैं हम लोग। जैसे भारत और चीन है उसको मैकमोहन कहते हैं हम लोग। पाकिस्तान हमारे लिए खतरे जैसा ही है तो खतरे के लिए रेड होता है, ऐसा याद कर सकते हो आप। पाकिस्तान की मुख्य नदी सिंधु नदी है, ये भी आप याद रखिएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान की शुरुआत की है? तो देखिएगा पर्सन के अंदर ही उत्तर है, क्वेश्चन के अंदर ही आंसर है कि उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान जो है उत्तर प्रदेश के अंदर ही शुरू किया गया है। सी ऑप्शन सही है। मैंने आपको थोड़े दिन पहले बताया था कि बहुत सारे प्रवासी मजदूर ऐसे हैं, बताया था, बाकी आपको भी पता है कि जैसे महाराष्ट्र से या बाकी किसी अन्य राज्यों से जहां पे अब कोविड नाइन्टीन कारण लॉकडाउन है या फैक्ट्रियां वगैरह बंद है या उतना काम काज नहीं चल रहा है, इस वजह से लोग जो हैं अपने अपने गृह राज्य के अंदर आए, तो लेकिन वहाँ पे जो इतना काम है नहीं, इस वजह से उत्तर प्रदेश ने आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश अभियान की शुरुआत की है।
और उत्तर प्रदेश के अंदर इस योजना को शुरुआत तो किया है, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। लखनऊ गोमती नदी के किनारे, याद रखिएगा। यहाँ के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है। गवर्नर का नाम क्या है? आनंदीबेन पटेल है। उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का नाम गोविंद माथुर है। हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री मंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना को शुरू किया है? तो अभी हाल ही में मुख्यमंत्री मातृ पुष्टि उपहार योजना को शुरू किया है त्रिपुरा ने। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री विप्लव कुमार ने जो है इस योजना को शुरू किया है। इस योजना का उद्देश्य ये है कि गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को पोषण किट देना, ताकि जिनका जो छोटा बच्चा है उनके अंदर कोई कुपोषण ना आए, कोई बीमारी ना आए और वो जो बच्चा है वो अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सके। त्रिपुरा को मैप में देखिएगा, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है, मुख्यमंत्री का नाम विप्लव कुमार देव है, गवर्नर का नाम रमेश बेस है। हाल ही में किस बैंक ने युवा पे मोबाइल एप्लीकेशन कर, लॉन्च करने के लिए यूडीएमए जो एक कंपनी है इसके साथ में समझौता किया है? तो अभी हाल ही में यस बैंक ने युवा पे मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च करने के लिए यूडीएमए के साथ में जो है वो समझौता किया है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। इस कार्यक्रम का मेन उद्देश्य ये है कि कम आय वाले समूह को डिजिटल और संपर्क रहित लेन देन, डिजिटल और संपर्क रहित का मतलब है सोशल डिस्टेंसिंग लेन देन कर सके, इलेक्ट्रॉनिक्स भुगतान कर सके, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल पेमेंट कर सके। यस बैंक की बात हुई है, स्थापना इसकी 2004 में हुई है, हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है, संस्थापक का नाम राणा कपूर और अशोक कपूर है, एमडी और सीईओ का नाम प्रशांत कुमार है, अध्यक्ष इसके सुनील मेहता है। और यूडीएमए टेक्नोलॉजी है, इसका हेडक्वार्टर कर्नाटका के अंदर है, इसके फाउंडर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का नाम भी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हाल ही में भारत का कौन सा एयरपोर्ट अपने नए रनवे पर एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम स्थापित करने वाला पहला एयरपोर्ट बन गया है? तो अभी हाल ही में aviation weather monitoring, weather monitoring का मतलब है कि मौसम को अच्छे से पहचान लेने वाला, और किस टाइप का वेदर है, आंधी है, बारिश है, तूफान है, इनको एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम को लगाने वाला जो एयरपोर्ट है उसका नाम है Bengaluru international airport limited. A option जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहा होगा ये। अच्छा, इसका एक Current Affairs पढ़ाया था थोड़ा टाइम पहले, अगर किसी बच्चे को याद आ रहा है तो बताइएगा आप लोग। ये सबसे साफ है, सबसे बढ़िया है, सबसे अच्छा है, या कम प्रदूषण करता है, कम कार्बन डाइऑक्साइड प्रदूषित करता है, कुछ इस टाइप की बातें मैंने बताई होगी। अगर आपको थोड़ा थोड़ा रिकॉग्नाइज हो रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा मुझे। बेंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है, जो कि कैम कैम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है इसका भी संचालन करता है। अपने नए रनवे के दोनों छोर पे ही जो है स्वदेशी रूप से विकसित करने वाला एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम लगाने वाला हमारे देश का पहला हवाई अड्डा बन गया ये। बेंगलुरु को हम लोग ना सिलिकॉन सिटी भी कहते हैं इंडिया की।
हाल ही में किस फुटबॉल क्लब ने इंग्लिश प्रीमियर लीग 2019-2020 का खिताब जीता है? तो ये जीता है लिवरपूल ने। बी ऑप्शन सही है। और लिवरपूल ऐसे जीतने वाला 30 वर्षों में पहला प्रमुख इंग्लिश खिताब बन गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री के जन्म दिवस पर 28 जून को राष्ट्रीय गरीब दिवस मनाया जाता है? तो गरीबों के मसीहा कहलाने वाले पीवी नरसिंह नरसिंह जो है, इनके ही जन्म दिवस पर राष्ट्रीय गरीब दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इनका जन्म जो है वो 28 जून 1921 को हुआ था और इनका देहांत 23 दिसंबर 2004 को हुआ था। ये भारत के प्रधानमंत्री थे उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ छियानवे के बीच में। आगे बढ़ते हैं तो जापानी कंपनी ओलंपस ने अपने कितने साल पुराने कैमरे बिजनेस को बेच दिया है? तो ये चौरासी साल पुराने कैमरे बिजनेस को इन्होंने बेच दिया है और जापानी कंपनी इन्होंने बेचा है। इस कंपनी की शुरुआत 1936 में हुई थी और अब जो ये कंपनी है मेडिकल इमेजिंग उपकरण बनाएगी और जापान इंडस्ट्रियल पार्टनर्स ने ओलंपस को जो है खरीद लिया है पूरा का पूरा कारोबार। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है। करेंसी येन है। शिंजो आबे यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। इतने ही थे आज के Current Affairs. कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।